खंगार क्षत्रिय समाज सेवा विकासंद के राष्ट्रिय अध्यक्ष का हुआ बांदा आग्मन लियामा गजानन का आशीरवाद उत्तर प्रदेश के जन्पत बांदा में रविवार को खंगार क्षत्रिय समाज के राष्ट्रिय अध्यक्ष रमेश नन्ना का हुआ बांदा आग्मन आपको बता देखी बांदा आग्मन पर वो सर्व प्रथम बांदा के त्रिवेनी ग्राम पहुँचे जहां पर युवा जिलाध्यक्ष बलवन सिंखंगार ने अपने साती कार्यकरताओं के साथ अध्यक्ष जी का स्वागत किया ततपश्चात उनके द्वारा त्रिवेनी ग्राम में बने गजानन माता के दर्बार में जाकर पुष्ट चड़ाये गए एवं माथा टेका इसके बाद माननी अध्यक्ष ने पास में ही स्थित भुराने बाबा मंदर में जाकर भगवान का आशिरवाद भी प्राप्त किया जानकारी करने पर बताया गया कि माननी अध्यक्ष चन्पत बांदा में एक दिवसी अप्रवास पर आये हैं और उन्होंने यहां आकर मंदर में माथा टेक कर आशिरवाद प्राप्त किया तथा सामाजिक बंदूओं से मिलने का कार्य किया आगे बताया गया कि माननी अध्यक्ष सर्वोदे नगर जाकर गजानन माता के मंदिर में माथा टेकेंगे ततपश्चात हस्तम गाउंग में बने खेट सिंख खंगार पबलिक स्कूल का ब्रह्मन भी करेंगे ततपश्चात शांती नगर पहुँचकर रविंद्र सिंख की मात कि स्वर्ग्वास होने पर शोकसम वेदना व्यक्त करने धांधस बंधाने भी जाएंगे इस मौके पर राष्ट्रिय अध्यक्ष के साथ राष्ट्रिय उपाध्यक्ष शोक मृधा, रामरूप बाबुजी, राष्ट्रिय महासच्चिव चंद्रपाल सिंध सहित अन्य गण करने के लिए आई हुए हैं, इसके बाद हमारा एक मंदिर मतगजानन का सर्वोदनगर बांदा में हैं, उसके तत्वस्चात हमारे ही महराजा खित सिंख खंगार जी का एक स्कूल खुला है हस्तम गाउं में, वहां पर भी उनका भ्रमान हैं, इसके बाद मानने हैं लल्लू समापती है, आपका नम? संजूव मुस्तरा जी हमारे साथ में हैं, आज बांदा के एक दिप्सिय प्रवास पर हमारी राष्टी टीम सभी हमारे समाज भाई बंदों से मिलने के लिए हम लोग यहां आये हुए हैं, आज कहां पर किस मंदिर में कैसा करकम आयो जुन हुआ है? कि हमारा तरवेडी बांदा में जो यहां आप उपस्तित हैं, वहां पर माता गजारन का मंदिर है, यहां पर प्रवास के दौन माता गजारन मंदिर पर मत्थाटी का आसिवाद लिया, इसके बाद समाज बंदों से मिलना जुलना होगा. झाल